सो हेलो लर्नर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग class eleventh geography fundamentals of physical geography का UPSC के बेसिस पे एमसीक्यूज़ करेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 52 से शुरुआत करेंगे। इसके पहले हम लोग ने तीन सीरीज़ बनाई है, तीन तीनों सीरीज़ में क्वेश्चन नंबर 51 तक कवर किया है। तो अगर आपने वो वीडियोस ना देखी हो तो ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। Which of the following conditions are necessary for the formation of delta. Delta formation के लिए कौन कौन से कंडीशंस नेसेसरी होते हैं? तो जो पहला है आपका टेक्टोनिकली स्टेबल कोस्ट लाइन। ये स्टेटमेंट करेक्ट है क्योंकि टेक्टोनिकली स्टेबल कोस्ट लाइन चाहिए होता है डेल्टा फॉर्मेशन के लिए। सेकंड क्या है, the depth of water at rivers mouth should be deep. ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। थर्ड स्टेटमेंट क्या है, strong waves and currents. Strong waves and currents, ये स्टेटमेंट आपका होगा इनकरेक्ट। ओके, क्योंकि लो लो फ्रीक्वेंसी वेव्स चाहिए होते हैं, लो वेव्स होते हैं और करंट चाहिए होते हैं सेडिमेंट डिपोजिशन के लिए। ओके, फोर्थ स्टेटमेंट क्या है, high amount of river load. High amount of river load, इस ये स्टेटमेंट करेक्ट है क्योंकि जो अगर हाई अमाउंट ऑफ लोड नहीं होगा तो जो सेडिमेंट्स हैं वो अच्छे से डिपॉजिट नहीं हो पाएंगे। तो इसमें कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट जाए, one and four, one and four B only, one and four यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड फिफ्टी थ्री की ओर चलते हैं। फिफ्टी थ्री में क्या कह रहा है, which of the following are correctly matched. वो ओएसएल क्रास्ट टोपोग्राफी, तो क्रास्ट टोपोग्राफी के अंदर ही ओएसएल आता है। अब क्रास्ट टोपोग्राफी होती क्या है, तो क्लास क्रास्ट टोपोग्राफी होती है जिसमें जो आपके जो लैंडस्केप फॉर्म होते हैं वो जो सॉल्यूबल रॉक्स होते हैं जैसे लाइम स्टोन हो गया, डोलोमाइट हो गया, जिप्सम हो गया, उनके डिसोल्यूशन से जो लैंड फॉर्म बनता है उसको हम लोग कहते हैं ट्रास्ट ट्रास्ट टोपोग्राफी। ओके, तो इसमें जो होते हैं वो जो इरोजनल फीचर्स होते हैं क्रास्ट रीजन में, उसमें कई तरह के आ जाते हैं, जैसे सिंक होल्स आ जाते हैं, उआलास आ जाते हैं। तो एक तरीके से ये उआलास करेक्ट हो गया है, यानी कि एक तरह का ये इरोजनल फीचर है इसका उआलास। ओके, अब U shaped valley riverine topography, ये जो है आपका स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाएगा क्योंकि ये जो रिवराइन टोपोग्राफी होती है वो वी शेप्ड वैली बनाती है, ना कि यू शेप्ड वैली बनाती है। ओके, स्टेटमेंट थ्री जो है आपका, statement three horn glacial topography, ये स्टेटमेंट करेक्ट होगा। ओके, क्योंकि जो हॉर्न्स होते हैं वो शार्प पॉइंटेड और स्टीप साइडेड पिक्स बनाते हैं। ओके, और एक तरह से ये हेडवर्ड इरोजन के कारण बनते हैं। तो ये जो होते हैं एक तरह का ग्लेशियल टोपोग्राफी में पाए जाते हैं आपके हॉर्न्स। ओके, फोर्थ स्टेटमेंट क्या कह रहा है, फोर्थ स्टेटमेंट आपका है स्पिट्स एरिड टोपोग्राफी, तो ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा। इसमें कह रहा है करेक्ट आंसर कौन सा है, तो आपका पहला और थर्ड वन एंड थ्री ओनली, यानी कि A option is correct. Question number three fifty four की तरफ चलते हैं। Question number fifty four, starting from Uttarakhand a person must reach to state of West Bengal by river route through the Ganga. Which following, uh, with while following the journey in which sequence they encounter the following topographical features. तो जब हम लोग क्या कहते हैं उत्तराखंड से वेस्ट बंगाल रिवर रूट की तरफ से जाएंगे रिवर गंगा से, तो कौन-कौन से पहले पड़ेंगे? तो इसमें सबसे पहले आपका पड़ेगा, सबसे पहले आपका पड़ेगा क्या कहते हैं plunges pool. Okay, plunge pool सबसे पहले पढ़ेंगे, फिर आपका पड़ेगा पॉइंट बार्स, फिर आपका पड़ेगा लीव्स, फिर आपका पड़ेगा oxbow lakes. Point bar, plunge pools, leaves and oxbow lakes, इस सब के बारे में मैं आने वाली वीडियोस में बताऊंगा। ओके, सो अभी यहाँ पे बताऊंगा तो वीडियोस बहुत बड़ी लंबी हो जाएंगी और लोग लंबी वीडियो देखना पसंद नहीं करते। तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपका A. Okay, question number fifty five, question number fifty five, which of the following are erosional landforms of arid region. कौन से इरोजनल लैंडफॉर्म्स है एरिड रीजन के? तो पहला है मशरूम रॉक। मशरूम रॉक ये एक तरीके से करेक्ट स्टेटमेंट है। ओके, तो जो रॉक पेडेस्ट्रल होते हैं, रॉक पेडेस्टल, उन्हीं को हम मशरूम रॉक कहते हैं। और एक तरीके से ये इरोजनल लैंडफॉर्म्स है एरिड रीजन के। ओके, सेकंड है यार्डंग, यार्डंग भी करेक्ट है आपका। ओके, स्टेटमेंट थर्ड है नेबका, नेबखा, ये इनकरेक्ट है। वन टू करेक्ट है, थर्ड इनकरेक्ट है। फोर्थ क्या है? ज्यूगन, फोर्थ है ज्यूगन, ज्यूगन भी आपका करेक्ट है। ओके, ज्यूगन भी करेक्ट है, यानी कि स्टेटमेंट आदमी के आंसर कौन सा हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आपका A, one two and four only correct answer. Okay, question number fifty six की तरफ चलते हैं। Question number fifty six, which of the following are form free dune. Free dune कौन सा बनाते हैं? हाँ, तो पहला है आप बर्चन। बर्चन जो है आपके बर्चन, बर्चन जो होते हैं वो फ्री ड्यून बनाते हैं। ओके, तो बर्चन हो जाएगा करेक्ट। सेकंड हो जाएगा आपका स्टार ड्यून, स्टार ड्यून भी करेक्ट हो जाएगा। थर्ड पैराबोलिक ड्यून, ये इनकरेक्ट हो जाएगा। ट्रांसवर्स ड्यून इसे करेक्ट हो जाएगा, यानी कि one two and four A option is correct. Question number fifty seven की तरफ चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर 57 क्या कह रहा है? Consider the following statement about troposphere. Troposphere के बारे में कुछ दिया गया statement. The average height of troposphere is 20 kilometre at the poles. जो एवरेज हाइट है ट्रोपोस्फियर की वो पोल्स में 20 किलोमीटर है। ये इनकरेक्ट है क्योंकि एवरेज हाइट जो है वो 13 किलोमीटर है, ना कि 20 kilometre. At the top of troposphere temperature is 60 degree Celsius. ये स्टेटमेंट भी आपका इनकरेक्ट है। ओके, स्टेटमेंट थर्ड, स्टेटमेंट सेकंड क्या कह रहा है, थर्ड क्या कह रहा है, thickness of troposphere is higher at the poles. ये भी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। इसमें कह रहा है इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, तो all of the above D option हो जाएगा। Okay, question number 58, consider the following statement about heating and cooling of the atmosphere. तो स्टेटमेंट वन क्या कह रहा है, transfer of heat through horizontal movement of air is called convection. ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि जो ट्रांसफ़र ऑफ हीट है थ्रू, थ्रू क्या हॉरिजॉन्टल मूवमेंट, उसको कहते हैं हम लोग कन्वेक्शन नहीं एडवेक्शन। ओके, और यहाँ पे जो है ये ऊपर नीचे होना चाहिए था, जो कन्वेक्शन है यहाँ पे होना चाहिए था और जो एडवेक्शन है यहाँ पे होना चाहिए था, तब स्टेटमेंट दोनों करेक्ट होता। पर इस बेसिस पे दोनों स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, यानी कि इस ऑप्शन क्या हो जाएगा, both one and two. Okay, both one and two. Question number 59 की तरफ आते हैं हम लोग। Question number 59, consider the following statement about solar insolation received by earth surface. Statement 1 क्या कह रहा है, maximum insolation received over the equatorial region. Statement 1 जो है वो इनकरेक्ट है क्योंकि जो सब ट्रॉपिकल डिजर्ट्स होते हैं वहाँ पे क्लाउडीनेस लीस्ट होती है, तो वहाँ पे जो होता है आपका वो maximum equatorial receive comparative less insolation than the tropics. तो जो इक्वेटर्स होते हैं हमारे वो एक तरीके से लेस आइसोलेशन रिसीव करते हैं ट्रॉपिक्स के मुकाबले। Okay, at the same latitude the isolation, isolation is more over the ocean than the continents. ये स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट है। ओके, तो इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा correct statement, none of the above D हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 60 की तरफ आ गए हम लोग। Consider the following statement about stratosphere. Statement 1 जो है, stratosphere is extremely dry and having no clouds. ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है क्योंकि जो स्ट्रेटोस्फियर है एक्सट्रीमली ड्राई तो होता है पर इनमें जो कुछ क्लाउड्स पाए जाते हैं जिनको हम कहते हैं नेक्रियस क्लाउड और mother of pearls. Okay, ozone is found in this layer. तो ये स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। स्टेटमेंट थर्ड क्या है, stratosphere stratified and non convective in nature. ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है, यानी कि करेक्ट स्टेटमेंट कौन कौन से हो जाएंगे, 2 एंड 3 ओनली, कि बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Question number 61, Consider the following statement about dust particles. Higher concentration of dust particles found in equatorial region. ये स्टेटमेंट आपका हो जाएगा इनकरेक्ट, क्योंकि जो डस्ट पार्टिकल्स का हायर कंसंट्रेशन होता है वो सब ट्रॉपिकल रीजन्स और टेम्परेट रीजन्स में होता है, क्योंकि वहाँ पे ड्राई विंड्स होती हैं जो इक्वेटोरियल और पोलर रीजन्स में नहीं होती। Dust particles are हाइगो, hygroscopic in nature, ये स्टेटमेंट भी स्टेटमेंट करेक्ट है। ओके, तो करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हो जाएगा? 2 ओनली। क्वेश्चन नंबर 62 की तरफ आते हैं हम लोग। Which of the following factor influence the pattern of planetary wind? तो प्लेनेटरी विंड को कौन से फैक्टर्स इन्फ्लुएंस करते हैं? पहला आपका है latitudinal variation of atmospheric heating, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। Second, distribution of continent and ocean, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। Distribution, emergence of pressure belt, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। Statement for rotation, revolution of earth, ये जो है आपका ये स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट होगा आपका इनकरेक्ट, क्योंकि जो डिस्ट्रीब्यूशन रोटेशन ऑफ अर्थ है उस पर डिपेंड होता है, ना कि रिवॉल्यूशन पे। ओके, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका 1, 2 and 3 only, D option correct. Question number 63, consider the following statement about the extra tropical cyclone. Extra tropical cyclone के ऊपर स्टेटमेंट है ये। In temperate cyclone the isobars are circular in shape, ये स्टेटमेंट आपका करेक्ट है। ओके, स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट है, क्योंकि जो आइसोबार्स होते हैं सर्कुलर्स नहीं होते, वो रेट साइकिल्स में। ओके, टेम्परेट साइक्लोन्स में। It formed over both land and sea, ये स्टेटमेंट आपका करेक्ट है, क्योंकि जो टेम्परेट साइक्लोन होते हैं लैंड और सी दोनों पे होते हैं और ये बेसिकली विंटर में इमर्ज होते हैं। Temperate cyclone are derive energy from air mass temperature contrast, ये स्टेटमेंट भी आपका करेक्ट है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा हो जाएगा? इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपका हो जाएगा A one only. Question number 64 पे आ जाते हैं। Question number 64, which what are the following conditions are required for the origin of tropical cyclone? Large sea surface with temperature higher than 27 degree Celsius, ये स्टेटमेंट जो है आपका वो इनकरेक्ट हो जाएगा। प्रेजेंस ऑफ कोरियोलिस फोर्स, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। Large variation in the vertical wind speed, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। और स्टेटमेंट 4 क्या कह रहा है?
Upper divergence over the upper divergence over the sea level system. तो यहाँ पे कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा, 1 2 एंड 4 ओनली। तो इसी के से अपना जो सीरीज़ ये आज का वीडियो ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.